Hello friends, welcome back to my YouTube channel tech Guru. Friends, आज मैं बैठे बैठे youtube पर वीडियोस देख रहा था तो मैंने देखा कि लोगों ने अपने डिस्क्रिप्शन में या अपने टाइट वीडियो के नीचे जो उनके हैशटैग्स आ रहे हैं, उन्होंने हैशटैग्स तो लगाए हैं बट उनके हैशटैग्स एक्टिव नहीं हैं। मतलब अगर उनका कीवर्ड चार वर्ड्स का कीवर्ड है सपोज that, तो उनका एक ही वर्ड में क्या हैशटैग लगा हुआ है, तो उनका पूरा फुल कीवर्ड उनका एक्टिव नहीं है। मुझे इस चीज़ को देख करके ऐसा लगा कि हो सकता है कि इन लोगों को शायद जानकारी नहीं है कि हैशटैग को किस तरह से यूज़ किया जाता है, हैशटैग के साइन को किस तरह से यूज़ किया जाता है। हैशटैग के साइन लगा देने के बाद ऐसा नहीं है कि पूरा कीवर्ड एक्टिव हो जाता है। हैशटैग के साइन लगा देने के बाद कुछ सीक्वेंस होते हैं, अगर उसको हम फॉलो नहीं करते तो हमारा पूरा पूरा कीवर्ड इनएक्टिव रहता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं वही आप लोगों को बताने वाला हूँ। मैंने इसलिए आज सोचा कि आज मैं इसी टॉपिक पर एक वीडियो बना देता हूँ ताकि जो न्यू कमर्स हैं उन लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी और यूज़फुल होगा ये वीडियो कि हैशटैग को किस तरीके से यूज़ किया जाता है। हैशटैग साइन के बाद हमें कौन-कौन से ऐसे सीक्वेंस है जिसे फॉलो करना चाहिए कि हमारा कीवर्ड पूरी तरीके से एक्टिव रहे, इनएक्टिव ना रहे। क्योंकि अगर हमारा कीवर्ड एक्टिव ही नहीं है तो हमें बेनिफिट मिलेगा ही नहीं, हमारी वीडियो पर रैंक ही नहीं आएगी, हमारी वीडियो पर ट्रैफिक ही नहीं आएगा। तो हमें अपने कीवर्ड को एक्टिव करना बहुत इंपॉर्टेंट है। वही हमारा प्रायोरिटी होनी चाहिए कि हमारा जो हमने कीवर्ड्स यूज़ किए हैं वो फुल्ली पूरी तरीके से एक्टिव हो, और वो एक्टिव होता है हैशटैग के सही इस्तेमाल से। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और मैं बताता हूं कि हैशटैग को कैसे हम इस्तेमाल करें और उसके हैशटैग साइन के बाद हम कौन सा ऐसा सीक्वेंस फॉलो करें कि हमारा पूरा कीवर्ड एक्टिव हो जाए। तो फ्रेंड्स आइए,
तो आ गए हम लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन की ओर। आइए अब मैं दिखाता हूं आपको कि hashtag lagane ka sahi tarika क्या होता है, क्योंकि लोगों को मैंने देखा है कि कई बार हैशटैग लगाने में काफ़ी गलतियां करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं इसको तो आपको पहले सबसे पहले दिखा सकता था, इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के मैं आपको दिखा सकता हूं, बट मैं आपको दिखाता हूं वर्ड फाइल में, क्योंकि इसमें आपको ईजी वे में समझ में आएगा कि कैसे लगाया जाता है। तो जैसे सपोज that कि हमारा आज का टॉपिक है जो हमें यह हैशटैग लगाना है कि how to grow YouTube channel, मान लीजिए ये है, इसमें हमें हैशटैग लगाना है। तो इसको कुछ लोगों को मैंने देखा है कि हैशटैग कैसे लगाते हैं। तो कुछ लोग फ्रेंड्स इसमें हैशटैग लगाते हैं, जैसे उन्होंने लगाया हैशटैग लिखा, फिर उसके बाद वो स्पेस दे देते हैं, स्पेस देने के बाद वो ऐसे ही टाइप कर देते हैं, ऐसे देखिएगा फ्रेंड्स, इस तरीके से वे टाइप कर देते हैं। कुछ लोगों को मैंने देखा है कि वो इस तरह से हैशटैग लगा। मैं इसको थोड़ा सा जूम भी कर देता हूँ, बल्कि इसको जूम क्या कर देता हूँ मैं, इसका फॉन्ट बढ़ा देता हूँ तो आप लोगों को समझने में ईजी रहेगा। इस तरीके से अब ये थोड़ा सा विजिबल हो गया, आप लोगों को दिखेगा। तो फ्रेंड्स, कुछ लोगों को मैंने देखा कि इस तरीके से वो हैशटैग लगाते हैं, तो ये तरीका पूरी तरीके से गलत है। इस तरीके से हैशटैग नहीं लगाया जाता है। इसको मैं लिख देता हूँ आगे रॉन्ग वे, ताकि आप लोग वीडियो जब देखें तो ये चीज़ आपको समझ में आ जाए कि ये तरीका गलत है।
तो फ्रेंड्स ये पूरी तरीके से गलत तरीका है, क्योंकि इसमें क्या होता है, ये गलत क्यों है कि Hashtag लगाने के बाद आपका है, जो आपका टाइटल है वो एक्टिव नहीं हुआ Hashtag के बाद, इसलिए ये तरीका पूरी तरीके से गलत है, पूरी तरह से गलत है। अब मैं बताता हूँ आपको कि और किस किस तरीके से लोग Hashtag को लगाते हैं। जैसे इस तरीके से लिख दिया है उन्होंने, फिर कोई कुछ लोग ऐसे करते हैं कि इस, इस तरह से लिख दिया उन्होंने, how how to लिखा, how to लिखा, how to grow लिखा, फिर आगे लिख दिया इन्होंने YouTube Channel. ये भी तरीका पूरी तरीके से गलत है, ये भी रॉन्ग वे है, ऐसे नहीं लगता है Hashtag. तो इस तरीके से मैंने देखा है कई लोग Hashtag लगा के रखते हैं जो न्यू कमर्स हैं, क्योंकि उन्हें एक्चुअल में पता नहीं होता है कि Hashtag लगाने का सही तरीका क्या होता है, राइट वे क्या है। तो इससे क्या होता है कि उन लोगों को कोई किसी प्रकार का कोई बेनिफिट नहीं होता है और वो लोग सोचते हैं कि मैंने टैक्स तो लगा दिए, मेरा चैनल ग्रो करेगा, और इसी उसमें धोखे में वो रहते हैं और हमेशा अपने चैनल अपने वीडियोस पर इसी तरीके से टैक्स वो लगाते चले जाते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स कि इस तरीके से आप लोग टैक्स मत लगाया करिए। आपको मैं सही तरीका बताता हूँ कि टैग लगाने का सही तरीका क्या होता है, जिस तरीके से आप टैग लगाएं और आप उससे बेनिफिट उठा सकें। तो इसका राइट वे मैं आपको बताता हूँ कि राइट वे इसका क्या है। मैं इसको इस तरीके से कर देता हूँ थोड़ा सा। तो फ्रेंड्स जैसे कि ये मैं आपने देख लिया कि इसका गलत तरीका क्या है। अब मैं इसको बताता हूँ इसका सही तरीका क्या होता है फ्रेंड्स। कि सही तरीका इसका ये होता है कि आपको कोई भी किसी भी टाइटल पर Hashtag लगाना है तो आपको सबसे पहले लिखना है Hashtag. Hashtag लिखने के बाद how to grow YouTube channel. मेरा कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स सिंपल सा कि आपको Hashtag के बाद कोई भी स्पेस नहीं देना है, समझ रहे हैं ना फ्रेंड्स। आपको Hashtag के लगाने के बाद अपने टाइटल के बीच में किसी प्रकार का कोई स्पेस नहीं देना है, आपको सब कुछ जोड़ करके एक साथ लिख देना है। क्योंकि जब तक आप इसको इस तरीके से नहीं लिखेंगे, अगर इसके बाद आप यहाँ पर स्पेस दे देते हैं या फिर आप इसके बाद यहाँ पर स्पेस दे देते हैं तो ये आपका एक्टिव नहीं हुआ। ये इसमें जानते हैं अगर इस तरह से आपने लिखा तो इसमें एक्टिव क्या है, खाली इसमें एक्टिव है खाली आपका how, how खाली आपका एक्टिव है। अगर आपने मान लीजिए कि इसको ऐसे लिख दिया, how to grow लिखा, फिर बाद ये स्पेस दे दिया आपने, तो इसमें आपका पूरा ये एक्टिव नहीं है, पूरा ये एक्टिव नहीं है। इसमें एक्टिव है फ्रेंड्स खाली आपका इतना पार्ट जितना Hashtag के साथ मिलाकर लिखा गया हुआ है, सटाकर लिखा गया है, जिसमें बिना स्पेस के कोई चीज़ अगर लिखी गई है, वो सिर्फ वही चीज़ एक्टिव होती है फ्रेंड्स। बाकी और कुछ भी जो जहां अगर स्पेस आ गया तो वो एक्टिव नहीं होती है। हाँ, इसके लिए आप ये कर सकते हैं कि आप इसमें डॉट लगा सकते हैं या अंडरस्कोर लगा सकते हैं, इस तरीके से आप लगा सकते हैं तो आपका Hashtag एक्टिव रहेगा। फिलहाल जो राइट वे है तरीका, राइट तरीका है Hashtag लगाने का, वो ये होता है कि आप पूरे टाइटल को मिला करके लिख दीजिए विदाउट एनी स्पेस।
अगर आप स्पेस देते हैं तो वो आपका हैशटैग गलत होगा। तो मैंने आज कई जगह पर कई चैनल्स में देखा, कई वीडियोस में मैंने देखा, रिसर्च मैं करता रहता हूँ, तो मैंने आज देखा कि क्या कहते हैं कई लोगों ने गलत तरीके से ये हैशटैग्स लगाए हैं। तो मुझे दिमाग में आया कि अगर मैं इस पर एक वीडियो बना दूँ तो हो सकता है आप लोगों को हेल्प मिल जाए, उन लोगों को कुछ हेल्प मिले। तो मैंने इस पर यह वीडियो बनाना सोचा। तो ये आप लोग अब जान समझ गए होंगे फ्रेंड्स कि गलत तरीका क्या है और सही तरीका क्या है हैशटैग का। तो आपको इस तरीके से हैशटैग नहीं लगाने हैं कि आपने हैशटैग का मार्क लगाया, साइन लगाया, फिर उसके बाद आपने स्पेस दिया, स्पेस दे करके आप आपका अपना टाइटल लिख दिया स्पेस दे करके, तो ये पूरी तरीके से गलत है। फिर आपने हैशटैग लगाने के बाद थोड़ा सा उसके आगे लिखा मिला करके फिर आपने स्पेस दी, तो आपका पूरा टाइटल एक्टिव नहीं होगा, ये इनएक्टिव माना जाएगा और इससे आपको कोई भी बेनिफिट नहीं होगा, कोई भी ट्रैफिक आपके वीडियो पर नहीं आएगा, आपकी वीडियो रैंक नहीं करेगी अगर आपने इस तरीके के टैग्स यूज़ किए हैं। तो आपको हमेशा इस तरीके के टैग्स यूज़ करने हैं कि हैशटैग साइन के बाद आपको अपने पूरे टाइटल को या जो भी आप कीवर्ड यूज़ करने जा रहे हैं उसको मिला करके लिखना है। अगर आपने लिखा है how to grow your YouTube channel, फिर आप जैसे लिखना है आपको मान लीजिए कि
how to earn money online, ये सही तरीका है। देखिए पूरा एक साथ मिलाकर लिखना है। फिर जैसे हाउ टू रिड्यूस वेट, ये सही तरीका है। ठीक है फ्रेंड्स, हाउ जैसे लिखा है हाउ टू बर्न फैट, ये सही तरीका है, ये होता है सही तरीका फ्रेंड्स। आपको कोई भी कीवर्ड लिखना है तो ये मैंने आपको कुछ एग्जांपल्स भी दे दिए थे कि आप इस तरीके से अपने हैशटैग्स को लगाया करें। अपने कोई भी कीवर्ड लिखना हो आपको, उसमें आप किसी प्रकार का कोई स्पेस ना दे, विदाउट स्पेस आप कीवर्ड को हैशटैग साइन के साथ लिखें, तभी आपका हैशटैग एक्टिव माना जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। होप सो कि आपको वीडियो बहुत यूजफुल और हेल्पफुल लगी होगी, इससे आपको काफी मदद मिलेगी कि हैशटैग को लगाने का सही तरीका क्या होता है। तो वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ कर दीजिएगा शेयर, और चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, और नीचे दी हुई बेल आइकन को प्लीज प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे लेटेस्ट और अपडेटेड वीडियोस आप तक पहले पहुंच सकें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, thank you.